बॉलीवुड के सीनियर एक्टर kabir bedi ने हाल ही में अपनी book लॉन्च की और इस book के अंदर उन्होंने अपने जिंदगी की काफी अहम बातें शेयर की है। वो बातें जिनके बारे में बहुत कुछ लिखा गया, बहुत कुछ कहा गया, उन पर भी डिटेल में लिखा है। kabir bedi ने अपने और parveen babi के रिश्ते पर खुलकर इस book के अंदर लिखा है। इस book को लॉन्च किया उन्होंने सलमान खान के साथ। आपको बता दें कि kabir bedi एक, अ, थिएटर एक्टर थे जो बाद में फिल्मों में आए। हिंदी फिल्मों के साथ-साथ उन्होंने कई इंग्लिश फिल्मों में भी काम किया है। एक इंटरनेशनल एक्टर है। इसके अलावा kabir bedi अपने काम से ज्यादा अपनी पर्सनल लाइफ के लिए जाने गए हैं। उनके कई सारे रिलेशनशिप्स रहे हैं। उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में चार शादियां की हैं और रिसेंटली जो शादी की, उनकी जो फोर्थ वाइफ है वो उनसे पच्चीस साल छोटी है। kabir bedi की सबसे पहले शादी हुई थी प्रोतिमा से, जिनसे उन्हें पूजा बेदी और सिद्धार्थ बेदी नाम का लड़का हुआ। प्रोतिमा से शादी के कुछ ही समय बाद kabir bedi और प्रोतिमा के बीच में प्रॉब्लम्स होने लगी और इसके बाद इन्होंने डिसाइड किया कि अपनी मैरिज को ओपन मैरिज रखेंगे, यानी कि शादी के बाहर दोनों गर्लफ्रेंड BoyFriend रख सकते हैं। kabir bedi ने इस किताब में लिखा कि लोगों को लगता है कि ओपन मैरिज मेरी खुशकिस्मती थी, लेकिन कम ही लोग जानते हैं कि इस ओपन मैरिज के कारण ही प्रोतिमा से मेरा रिश्ता खत्म हो गया। हमारे बीच नजदीकियां खत्म हो गई थी। जो प्यार दुलार मुझे चाहिए था वो मुझे नहीं मिल रहा था। मैं बिल्कुल अकेला हो गया और इस टाइम में मुझे साथ मिला परवीन का। kabir bedi ने बताया कि परवीन के साथ रिलेशनशिप से पहले मैं उन्हें danny की गर्लफ्रेंड के रूप में जानता था। धीरे-धीरे danny इंडस्ट्री के बड़े विलेन बन गए, उन्हें फिल्म फेयर अवार्ड मिला। वहीं parveen babi भी इंडस्ट्री की टॉप एक्ट्रेसेस में गिनी जाने लगी। इन दोनों का रिश्ता चार साल तक रहा। परवीन खुलेआम danny के साथ घुमा करती थी और उनका रिश्ता किसी से छिपा हुआ नहीं था। वहीं kabir bedi ने यह भी बताया कि पब्लिक इमेज परवीन की जिस तरह से थी वो उसके बिल्कुल विपरीत थी अपनी पर्सनल लाइफ में। kabir bedi ने कहा कि जो parveen babi पब्लिकली जीन्स पहनती थी, सिगरेट पीती थी, वो अपनी पर्सनल लाइफ में सेक्स में काफी वफादारी चाहती थी। kabir bedi ने कहा कि जब वो ओशो के ग्रुप में जाते थे जो कि जुहू में होता था, वहां पर फ्री सेक्स की बात हुआ करती थी, वहीं परवीन को सेक्स में वफादारी चाहिए थी और तब kabir bedi को भी ऐसी ही लड़की की जरूरत थी, ऐसी सोच वाली लड़की उन्हें बहुत पसंद आई और वहां से वो parveen babi को लेकर फैसिनेट हो गए। एक दिन उन्होंने डिसाइड किया कि अब वो परवीन के साथ ही लिव इन में चले जाएंगे, लेकिन ये करना इतना आसान नहीं था। kabir bedi ने कहा कि एक दिन जब वो घर पर गए तो प्रोतिमा भी घर पर आई ही थी। तब kabir bedi ने उनकी वाइफ को कहा कि मैं आज रात यहाँ नहीं परवीन के साथ रुकूंगा। तो प्रोतिमा ने कहा कि आज रात मेरे साथ रुक जाओ, मैं अभी ही आई हूँ। तब kabir bedi ने अपनी वाइफ को जवाब दिया कि आज रात नहीं बल्कि अगली हर रात मैं परवीन के साथ ही बिताना चाहता हूँ।
उस दिन प्रोतिमा फूट फूट कर रोने लगी और वहां से उनका रिश्ता प्रोतिमा के साथ खत्म हो गया। इसके अलावा kabir bedi ने, जिन्होंने parveen babi के साथ एक लंबा समय गुजारा, उन्होंने परवीन की मानसिक हालत के बारे में बात की और बताया कि परवीन बचपन से ही बीमार थी, उन्हें बचपन में भी आत्माएं दिखती थी, वो बचपन से ही अपनी फैमिली से अलग हो गई थी और उनकी ये इनसिक्योरिटी हर समय उनके डर का कारण बनती रही। आगे चलकर जब वो सक्सेसफुल हुई, उनकी खूबसूरती और उनके करियर ने इस डर को ख़त्म कर दिया। kabir bedi ने यह भी बताया कि mahesh bhatt ने उन्हें बताया कि परवीन की ये जो बीमारी है ये खानदानी बीमारी है, उनके पिता भी मानसिक रोगी थे। ये बात खुद परवीन की मॉम ने mahesh bhatt को बताई थी। mahesh bhatt ने ही kabir bedi को बताया कि जब परवीन एक टीनेजर थी और वो अहमदाबाद के सेंट जेवियर स्कूल में पढ़ती थी, तब हिंदू मुसलमान के दंगे हुए थे और तब परवीन की टीचर ने सारी मुसलमान लड़कियों को एक गद्दे के नीचे दबा दिया था। परवीन भी उनमें से एक थी और वो पहली बार था जब परवीन को पैनिक अटैक आया था। ये सब होने के बावजूद kabir bedi का कहना है कि परवीन की मानसिक हालत के पीछे मीडिया ने मुझे जिम्मेदार ठहराया। कई सारे मैगजीन्स ने ये कोट किया कि मेरे कारण parveen babi की मानसिक स्थिति ऐसी हुई है। मीडिया ने ये भी कहा कि मैंने परवीन को छोड़ा, जबकि ऐसा नहीं था, परवीन ने मुझे छोड़ा। तब जब मैं उनकी मदद करना चाहता था तब भी परवीन ने ऐसा करने से मना कर दिया। तो कुछ इस तरह से kabir bedi ने परवीन के पूरे मामले में अपने आप को क्लीन चिट देने की कोशिश की है और कहा है कि परवीन की ये जो बीमारी थी, मानसिक बीमारी, ये शुरू से ही थी, बचपन से ही उनके साथ ये सब हुआ था और इस तरह के सिम्टम्स उनके अंदर बचपन से ही थे। parveen babi के बारे में बहुत कुछ लोगों ने बहुत कुछ कहा। उनकी डेथ हो गई है, वो इस दुनिया में अपने आप के लिए बात करने के लिए आज हाजिर नहीं है। माना parveen babi की मानसिक स्थिति ठीक नहीं थी, लेकिन क्या आप सोच सकते हैं या क्या ऐसा हो सकता है इस तरह की मानसिक स्थिति होने के बावजूद कोई एक्ट्रेस इतना बेहतरीन काम कर पाए? इंडस्ट्री जो कि इतने नेगेटिव लोगों से भरी हुई है, जो आपको हर एक कदम पर गिराने के लिए बैठे हैं, उस इंडस्ट्री में रहकर इतनी टॉप की पोजीशन तक जा पाए और इस तरह की मानसिक स्थिति होने के बावजूद भी इंडस्ट्री के बड़े-बड़े एक्टर्स ने परवीन के साथ अफेयर रखा। इसमें danny का नाम है, इसमें mahesh bhatt का नाम है, kabir bedi और एक टाइम पर amitabhbachchan का भी नाम था। आपको क्या लगता है, क्या वाकई में parveen babi पहले से ही मानसिक स्थिति का शिकार थी या फिर इस इंडस्ट्री ने उन्हें पागल घोषित करने की कोशिश की और उनका सिर्फ और सिर्फ इस्तेमाल किया?